हे आज काली काल ना इंटरनेट में कशन घूंब रहे है क्या होगा हम उपयसी मौटर को इसा सप्राइदे हدए ऑर निए क्या होगा हम सब सकता एक पदूँ में रहे हैं तो ज्यादा बाते कि चले शुरू करते हैं जैसे आप लोग सब देख सकते हैं और जो नहीं देख सकते हैं उनके लिए सला है कि वो गायत्री मंतर का निरंतर जब करते रहे जब तक नहीं दिखाई है मेरे पास एक 9V का पावर सप्लाई है जो इन दोनों तार के वीज में मुझे 9V का DC पावर सप्लाई मिल रहा है और यहां पर मेरे पास एक ट्रांसफर्मर है जिससे मेरे को 9V का AC सप्लाई मिल रहा है मेरे पास एक DC Motor है जिसको मैं पहले DC Supply दूँगा और देखूंगा क्या हो रहा है उसके बात ऐसी सब्सक्राइद दूगा और देखेंगे कि क्या हो रहा है तो लेट्स चेक इट आउट तो वान टू ख्री है अज इसके आप देख सकते पुरा हिब्स पिल्ट में गुम रहा है तो यह तो यह तो हो गया DC सफव लगया DC Motor था DC सफ्लाइद में आराम से गुम गया अब देखेंगे कि इसके देंगे तो क्या होगा जो बात को ज़िए जानना चाहता है कि DC motor को SC supply देंगे तो क्या होगा? रदो रदो लोक वाट अप्वील बूम नोधिंग, इस नत रूते इंग, इस बाइबरेटिंग, बिकास, because SC supply is unidirectional in nature, in the first direction, let's say it creates a torque in this direction, but in the negative half cycle, it creates a torque in this direction, so it will not rotate at all, because the torque is producing in both of the two directions, so it starts to vibrate, so I have provided SC supply, it is not moving, you can see this, it is vibrating, so I think that one mystery is clear that what will happen if we provide SC supply to DC motor, so please share this video with your friends, so the fees खो भी जान सकते हैं, कि अगर कोई DC supply, SC supply at DC motor को दिये जाते, तो क्या होगा, thank you, झाल झाल झाल